हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करने वाले हैं पिछले महीने जिस कंपनी की आपको IPO आई हुई थी उस कंपनी की IPO के स्टॉक के बारे में बात करें तो उस कंपनी के शेयर प्राइस में लगातार कंटिन्यूसली बेस पर दूसरे दिन भी अपर सर्किट लगती हुई देखने को मिली है। तो क्या वो कंपनी Next Adani Wilmar बनती हुई देखने को मिल सकती है या नहीं, क्या कुछ बेस्ट बाइंग लेवल हो सकती है, इन सभी पॉइंट्स के रिलेटेड इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो वीडियो को इन तक देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। इसी तरीके के रेगुलर IPO और स्टॉक स्पेसिफिक अपडेट के लिए डेली के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑल वाले को सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जब भी इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूँ आपसे नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। हम लोग जिस कंपनी के बारे में बात करने जा रहे हैं वो पिछले महीने कंपनी ने अपने IPO लाई हुई थी। उस समय IPO की नंबर ऑफ एप्लीकेशन की बात करें कितने आते हुए देखने को मिला था, तो नंबर ऑफ टाइम्स कितने सब्सक्राइब IPO हुई थी, तो क्यूआईबी कैटेगरी में IPO 80 टाइम्स IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला था। एचएनआई कैटेगरी की बात करें तो लगभग 7 गुना IPO सब्सक्राइब हुआ था और वहीं पे बिग एचएनआई कैटेगरी के देखते हो तो साढ़े सात गुना साढ़े छः गुना के आसपास आपको स्मॉल एचएनआई कैटेगरी में सब्सक्राइब हुई थी। और रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर कैटेगरी की बात करें तो लगभग 5 गुना IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला था। एम्प्लॉय कैटेगरी की बात करें तो IPO 4.38 टाइम्स IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिली थी। और टोटल ओवरऑल जो सब्सक्रिप्शन फिगर आपको इस IPO के देखने को मिली थी वो 26.67 टाइम्स IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला था। ओवरऑल काफ़ी अच्छे क्यूआईबी के पोर्शन अच्छे नंबर ऑफ टाइम सब्सक्राइब होने की वजह से आप सभी को मैंने इस IPO के रिलेटेड पहले भी कई सारे वीडियो में बात किया था कि किस तरीके से आने वाले समय में यह कंपनी 6 मंथ से लेकर 1 ईयर के टाइम फ्रेम में अच्छे रिटर्न्स देती हुई देखने को मिल सकती है। उसी तरीके से कंपनी रिटर्न्स देती हुई देखने को मिल रही है। तो कौन सी कंपनी है, लोगों ने पीछे जो नंबर ऑफ एप्लीकेशन की बात की थी किए हैं उसकी कंपनी के बारे में बात करें तो यहाँ पे Bikaji food international limited company के बारे में बात कर रहे हैं। इस कंपनी के बारे में यदि हम लोग बात करें तो लगभग ये कंपनी आपको 386.00 रुपीज़ आज के मार्केट क्लोजिंग प्राइस देखने को मिली, लगभग 5% के अपर सर्किट के साथ आज के डेट में क्लोजिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल इस कंपनी की जो शेयर प्राइस में अपर सर्किट 5% के ही लिमिट इस कारण से देखने को मिल रही है क्योंकि कंपनी को एएसएम लिस्ट 1 में डाला गया हुआ है और वैसे एएसएम लिस्ट 1 में डालने की वजह से अब आने वाले समय में इस कंपनी को एएसएम लिस्ट 4 में जाने की खतरा देखने को मिल रही है। लेकिन यदि देखा जाए तो इस कंपनी ने जिस तरीके के रिटर्न्स इन 100 टाइम फ्रेम में देती हुई देखने को मिली है, देखा जाए तो यहाँ से लो से लेकर हाई तक की बात करें तो लगभग 12 से 13% की लिस्टिंग आपको पॉजिटिव रिटर्न्स देती हुई देखने को मिल चुकी है। और जब से कंपनी लिस्ट हुई है तब से लेकर अभी तक के रिटर्न्स की बात करें तो इस कंपनी ने लगभग आपको 21% की पॉजिटिव रिटर्न्स देती हुई देखने को मिली है। और इस कंपनी की लो से हाई तक की बात करें यानी कि कंपनी की जो शेयर एलोकेट किया गया था आप लोगों को 300 पे, और ओवरऑल देखा जाए तो इस कंपनी ने 303 की लो लगाई उसके बाद कंपनी की हाई की बात करें तो फोर हंड्रेड फोर्टी सिक्स रुपीज़ की कंपनी ने हाई भी लगाते हुए यहाँ पे देखने को मिली थी। उस समय कंपनी की रिटर्न्स की बात करें तो इन शॉर्ट टाइम फ्रेम में कंपनी ने फिफ्टी परसेंट की पॉजिटिव रिटर्न्स ऑलरेडी दे चुकी थी और उसके बाद कंपनी को एस एम लिस्ट वन में डाला गया और मार्केट की कंडीशन अच्छी नहीं होने की वजह से लगातार कंटिन्यूसली बेस पर गिरावट देखने को मिल रही थी। लेकिन फिर से जिस तरीके की मार्केट कंडीशन अच्छी देखने को मिल रही है उसी कारण से इस कंपनी की शेयर प्राइस में इतनी अच्छी और बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। इस कंपनी की इन्फॉर्मेशन की बात करें तो Bikaji food international limited one of the leading आपको largest fast moving consumer goods brands है, जो कि कंपनी की बात करें तो यह कंपनी जो प्रोडक्ट्स रेंज की बात करते हैं तो इंक्लूडिंग सिक्स प्रिंसिपल कैटेगरीज में कंपनी बनाती हुई देखने को मिल जाती है। भुजिया हो गई, नमकीन हो गई, पैकेज आपको स्वीट्स हो गई, पापड़ हो गई और वेस्टर्न स्नैक हो गई। एज वेल एज कंपनी के द्वारा इस कंपनी के प्राइमरीली इंक्लूडिंग की बात करें तो गिफ्ट पैकेज कंपनी के पास देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल कंपनी की कई सारे ब्रांड्स नेम की बात करें तो इस कंपनी की काफ़ी वेल वेल नोन ब्रांड्स आपको देखने को मिल जाती है। इसी कारण से कंपनी की इतनी ब्रांड वैल्यू आपको देखने को मिल रही है। कंपनी के बारे में यदि हम लोग बात करें तो कई सारे प्रोडक्ट्स नेशनली मार्केट में भी इस कंपनी की परचेज देखने को मिलती है। ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी की मार्केट कैप की बात करें तो नौ हज़ार छः सौ चौंसठ करोड़ की टोटल मार्केट कैप आपको देखने को मिल रही है। प्राइस टोनिंग के अनुसार से वन हंड्रेड ट्वेंटी के प्राइस टोनिंग पर कंपनी के शेयर प्राइस जा चुकी है। यानी कि आने वाले समय में यदि कंपनी की प्राइस टोनिंग वन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास आती है तो फिर से आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होती होते हुए आपको देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इंडस्ट्री की प्राइस टोनिंग इस कंपनी की 55 है और इसकी प्राइस टोनिंग आपको 122 पे जा चुकी है। यानी कि अभी भी अभी कंपनी की शेयर प्राइस की बात करें तो ओवर वैल्यूड लग रही है। कंपनी की यदि हम लोग बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की तो लगभग 11 परसेंट की देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 14 परसेंट की। इन दोनों पैरामीटर्स पर कंपनी की अभी भी इंप्रूवमेंट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत देखने को मिल रही है। कंपनी की हाल ही में जो क्वार्टरली रिजल्ट्स अपनी रिपोर्ट की हुई थी कंपनी ने, उसमें कंपनी के परफॉर्मेंस की बात करें तो पहले प्रीवियस ईयर क्वार्टर टू में कंपनी ने जिस तरीके की सेल्स रिपोर्ट की हुई थी उससे कई अच्छी सेल्स रिपोर्ट यहाँ पे इस सितंबर क्वार्टर में कंपनी करते हुए देखने को मिली। चार सौ तैंतालीस करोड़ से कंपनी की सेल्स बढ़कर पाँच सौ सत्तर करोड़ की देखने को मिल चुकी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो एलेवन परसेंट से बढ़कर यहाँ पे बीच में गिरावट हुई थी एट परसेंट एट परसेंट से बढ़कर एलेवन परसेंट फिर से कंपनी की देखने को मिल चुकी है। और वहीं पे कंपनी की बात करें प्रॉफिटेबिलिटी की तो कंपनी के profit previous year quarter two में तीस करोड़ की थी, वो आपको बढ़कर यहाँ पर देखा जाए तो फोर्टी थ्री करोड़ की हो चुकी है, जो कि पिछले क्वार्टर टू के मुकाबले बात करें ईयर ऑन ईयर बेस पर और क्वार्टर वन के मुकाबले क्वार्टर टू को कंपेयर किया जाए तो भी कंपनी अच्छी परफॉर्मेंस करती हुई देखने को मिली है। ओवरऑल कंपनी की अच्छे रिजल्ट्स आने के बावजूद भी कंपनी के शेयर प्राइस में गिरावट की एक ही वजह थी, company A S M list stage one में चली गई हुई थी, उसके कारण से वैसे जिन्होंने स्मार्ट प्लेयर के तौर पर निचले लेवल पर बाई किया था उन्होंने फिफ्टी परसेंट अपने प्रॉफिट बुक किया और निचले लेवल पर फिर से स्मार्ट प्लेयर ने बाई किया है और ऊपरी लेवल पर अब आने वाले समय में इसमें स्मार्ट प्लेयर सेल करने वाले हैं। यदि आप long term point of view से इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने की प्लान कर रहे हैं तो आपको एस I P के माध्यम से जानी चाहिए। एक ही बार में आपको ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट से इन्वेस्टमेंट करने की प्लानिंग नहीं करनी चाहिए। जैसे इसके पीएनएल की बात करें ईयर ऑन ईयर बेस पर, पहले 901 करोड़ की 2019 में कंपनी की सेल्स थी, वो आपको कंपनी के सेल्स बढ़कर कितनी हो चुकी है, 1599 करोड़ की। Operating profit margin previous year के मुकाबले थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली थी फाइनेंशियल ईयर 22 में, लेकिन कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो 2020 में थोड़ी सी प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी अच्छी जंप देखने को मिला था, 2021 में उसमें गिरावट देखने को मिली। ओवरऑल कंपनी की प्रॉफिट की बात करें तो एक अच्छी प्रॉफिट शो करती हुई कंपनी देखने को। वैसे भी इस कंपनी के शेयर होल्डिंग्स पैटर्न्स की बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 75.97% स्टेक देखने को मिली, यानी कि स्ट्रॉन्ग हैंड में ज़्यादातर स्टेक इस कंपनी के देखने को मिला है। वैसे भी इस कंपनी के बारे में हम लोगों ने लिस्टिंग डे पर ही इसमें जो बल्क डील हुई थी उसके रिलेटेड हम लोगों ने डिस्कस किया था। और वैसे भी इस कंपनी को देखा जाए प्रमोटर्स की होल्डिंग आपको इतनी देखने को मिली। एफआई की होल्डिंग की बात करें तो 3.08% की है, डीआई की होल्डिंग 6.91% की, और वहीं पे यदि हम लोग बात करें पब्लिक की होल्डिंग तो 14% की आपको देखने को मिली। ओवरऑल शेयर होल्डिंग्स पैटर्न्स की बात करें तो काफ़ी अच्छी है। और इस कंपनी में गोल्डमैन सैक्स के द्वारा जो लिस्टिंग पे बल्क डील हुई थी उसमें 17 लाख से ज़्यादा की इक्विटी ऑफ शेयर 324 रुपये के प्राइस पे बाइंग की गई थी इस कंपनी की। तो इस कारण से भी कंपनी के शेयर प्राइस में शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम में देखा जाए तो लगभग 6 मंथ से लेकर 1 ईयर का टाइम फ्रेम में अच्छे रिटर्न्स दे सकती है। यदि इस कंपनी के द्वारा 100% से ज़्यादा के रिटर्न्स इन शॉर्ट टाइम फ्रेम में देती हुई देखने को मिल जाती है तो वहाँ पे आपको पार्शियली प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट करनी चाहिए। वैसे इसके टेक्निकल्स की बात करें तो इसके टेक्निकल्स अवेलेबल है, उसके अकॉर्डिंग यदि हम लोग बात करें तो टेक्निकल्स के अकॉर्डिंग जो आप लोगों को पहले भी बताया था कि यहाँ पे जो गैप क्रिएट हुई थी उसको गैप को फिल करने के लिए कंपनी के शेयर प्राइस नीचे आते हुए देखने को मिलेगी। उसी कारण से नीचे भी कंपनी के शेयर प्राइस आई और यहाँ पर देखा जाए तो फिर से ऊपर जाने की कोशिश कर रही है। अब आने वाले समय में इस कंपनी के शेयर प्राइस 400 के लेवल को ब्रेक करती है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस की बात करें तो 450 की होने वाली है। ओवरऑल आने वाले समय में इस कंपनी के शेयर प्राइस में फिर से तेज़ी जो है वो कंटिन्यू रहेगी जब तक कंपनी को एस एम लिस्ट 4 में नहीं डाली जाती है तब तक। एस एम लिस्ट 4 में डाली जाती है, यदि आपने शॉर्ट टाइम फ्रेम के लिए इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको एग्जिट करने की प्लानिंग करनी चाहिए। पर्सनली मैं जो करने वाला हूँ वही आप सभी को बताने की कोशिश करता हूँ। सो आई होप आपके लिए सारी इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलता है एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।